हेलो गाइस, देखिए आपके सामने उस क्वेश्चन की ट्रिक लेकर आया हूं जिस क्वेश्चन से आप हमेशा परेशान रहते हो। और अगर कोई बच्चा पहली बार इस तरह की वीडियोस देख रहा है कि यार ट्रिक से भी कोई क्वेश्चन, इतना मुश्किल क्वेश्चन आसान बनाया जा सकता है, तो आप यकीन मानिए आप जब इस वीडियो के एंड में पहुंचोगे तो आपको मैथ से प्यार हो जाएगा और जो बच्चा तैयारी नहीं कर रहा वो भी तैयारी करने लग जाएगा कि यार इतने मज़ेदार तरीके से अगर पढ़ाई होगी तो हम तैयारी क्यों ना करें, हम भी पक्का इस बार सरकारी नौकरी लेंगे, हम भी इस बार इंस्पेक्टर या सब इंस्पेक्टर या जो भी हम मेहनत करेंगे और इस बार सरकारी नौकरी लेंगे। तो गाइस देखिए, जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है उससे पहले कुछ बातें बताना चाहूँगा। आपको मेरी रोज वीडियोस मिल सकती हैं Rahul Deshwal maths PW, ये आपको सर्च करना है रोज रात नौ बजे। और साथ ही साथ मेरा एक बैच भी आ रहा है जिसे आप फिजिक्स वाला ऐप यानी पीडब्ल्यू ऐप पर जाकर जुड़ सकते हो सिर्फ नाइन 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 में। तो गाइस क्वेश्चन किस तरह से दिए जाते हैं मैं थोड़ा थोड़ा उसका मोटा मोटा दिखा देता हूँ कि कैसे आएंगे, फिर उसके बाद हमें कैसे करने हैं। देखिए एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस एक्स वाई, और इसी तरह से आप प्लस कीजिए एक बार माइनस कह के ये चीज़ पूछ लेता है। होता क्या है, इन दोनों का मल्टीप्लाई ये होता है। तो यहाँ से मोटी मोटी बात जो आपको समझ आ रही होगी वो ये समझ आ रही होगी मेरे प्यारे बच्चों कि अगर इन दोनों का मल्टीप्लाई ये है तो इसकी वैल्यू ये, और यहाँ पे जो वैल्यू रहेगी इन दोनों का मल्टीप्लाई भी ये पंद्रह होना चाहिए। तो इस तरह से इस हिस्से की वैल्यू कितनी आती है मेरे भाई, तीन आ जाती है। पहला केस तो आपका ये हो जाता है। दूसरे वाला केस, जैसा कि अगर आपको इसकी वैल्यू पूछ ली जाए तो आप फिर से क्या निकालोगे, आपको पता है इन दोनों का मल्टीप्लाई ये, तो इसका और इसका मल्टीप्लाई बारह होना चाहिए, तो इसकी वैल्यू आ गई तीन। अब कभी कभी वो ये पूछता है, कभी कभी क्या पूछता है, इस वाले हिस्से की वैल्यू एक्स वाई की। अब ये कैसे निकालोगे, देखिए आप दो चीजें देख रहे हो, यहाँ प्लस है या माइनस, बस यही बदलाव है इन दोनों में। ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा ऊपर, और ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा नीचे, ये ये सेम है, ये ये सेम है, बस प्लस और माइनस की चेंजेस है। तो इसी तरह से ये एक तरह से इस फॉर्मेट में बन गया ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी पहले वाले इस हिस्से को मैंने ए कह दिया तो दूसरे वाले को बी, सेम हिस्सा यहाँ पे तो ये ए ये बी। अब जब भी इस फॉर्मेट में चीजें होती हैं तो जैसे ए प्लस बी सात है और ए माइनस बी तीन, तो इस इधर वाले हिस्से की वैल्यू जो होगी वो हमेशा होती है इन दोनों का टोटल, यानी दस का आधा पाँच, यानी सिंपल इन दोनों का टोटल का आधा पाँच, सीधा लिख सकते हो। और इस वाले हिस्से की वैल्यू होती है इन दोनों का अंतर सात में तीन या चार, चार का आधा दो, हमेशा आधा करना है, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं यहाँ एक्स वाई की वैल्यू पूछूं, एक्स वाई यानी कि इधर वाले की, तो इन दोनों का अंतर दो का आधा एक, ठीक है। अगर यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है इस वाले में कि इस वाले की एक्स वाई की वैल्यू बताओ, इस वाले की एक्स वाई की, तो यहाँ एक्स वाई की वैल्यू क्या होती, इन दोनों का अंतर एक का आधा, ये आंसर हो जाता। अब एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर पूछ रहा है, यानी कि ये वाले हिस्से की वैल्यू पूछ रहा है, तो मुझे पता है इधर वाले की वैल्यू क्या होती है, पहली बात तो इन दोनों का टोटल, पर ये नहीं पता मुझे, तो मुझे पता है इन दोनों का मल्टीप्लाई ये होना चाहिए, क्योंकि मैंने अभी सीखा इन दोनों का मल्टीप्लाई ये होता है। तो सात तीन इक्कीस, यहाँ से क्या आ गया मेरे भाई इसकी वैल्यू। अब मुझे ये चाहिए, तो ये क्या होगा मेरे भाई, इन दोनों का टोटल दस का आधा पाँच। अब आप कोई भी क्वेश्चन कर लो, जैसा यहाँ पे पूछ रहा है, ये दे रखा है, ये दे रखा है और ये पूछा गया है, तो आपको पता है कि मेरे भाई इन दोनों का मल्टीप्लाई आपका ये होता है, तो इस केस में इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी ग्यारह। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगर इस क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे आपको पता है इसका और इसका मल्टीप्लाई क्या होगा, सॉरी इसका और इसका मल्टीप्लाई सिक्सटी थ्री, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई, सेवन आ गई।
इसी तरह से यहाँ पर आते हैं तो ये नाइन है तो इस पूरे हिस्से की वैल्यू कितना है, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री। आगे चलते हैं तो मुझे पता है ये सेवन है, पर इस बार हमसे एक्स वाई पूछा है, इस बात का ध्यान रखना। एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस एक्स वाई दे रखा है तो एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर माइनस एक्स वाई हम निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे देखिए, आपको पता है इन दोनों का मल्टीप्लाई कितना होना चाहिए, पैंतीस। तो इस केस में ये कितना आ जाएगा मेरे सेवन फाइव जा थर्टी फाइव आ चुका है, ठीक है। अब आपको क्या चाहिए, इस वाले हिस्से एक्स वाई की वैल्यू कैसे निकाली जाएगी, मुझे पता है इधर वाले हिस्से की वैल्यू होती है इन दोनों का अंतर, यानी दो, दो का आधा एक, ये उत्तर हो गया। अगर मैं आगे चलता हूँ इस क्वेश्चन की बात करूँ, अब आप देखोगे यार कुछ अलग तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है, इसे देखकर कहीं ना कहीं बच्चा घबरा जाएगा, यार ये तो कुछ अलग ही पूछ लिया है। पर अगर आप देखिए जो पूछा गया अगर उसे थोड़ा सा भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो नीचे एक्स वाई का होल स्क्वायर आ जाएगा और ऊपर मेरे भाई एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर। यानी अगर मैं आसान शब्दों में कहूँ तो आपको एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर निकालना है और साथ ही साथ आपको एक्स वाई निकालना है। अब आपको ये निकालना आता है कैसे, देखिए आपको ये दे रखा है तो एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर माइनस एक्स वाई आपको निकालना आता है, बिल्कुल आता है। आपको ये क्या हो जाएगा, इन दोनों का मल्टीप्लाई ये आ जाए इक्कीस, तो ये तीन हो गया। अब आपको एक तो इस हिस्से की वैल्यू चाहिए, इस हिस्से की वैल्यू होती है यानी इधर वाले की, इन दोनों का टोटल दस का आधा पाँच, तो ऊपर तो पाँच आ गया। इस हिस्से की वैल्यू क्या होती है, इन दोनों का अंतर चार का आधा दो, पर ये दो का स्क्वायर है तो ये आ जाएगा चार, ये हमारा आंसर आ गया। इसी तरह से अगर आप इस क्वेश्चन की क्वेश्चन को भी करना चाहो तो आप आसानी से कर सकते हो। कैसे, वही नीचे एक्स वाई का होल स्क्वायर आ जाएगा और मेरे प्यारे बच्चों ऊपर एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर आ जाएगा। इतना हो गया, इसको थोड़ा सा इधर लिख देते हैं, नीचे एक्स वाई का होल स्क्वायर और ऊपर आ जाएगा एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर। अब मुझे जैसा कि पता है भाई एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर माइनस एक्स वाई निकालना है, इन दोनों का मल्टीप्लाई सत्ताईस, तो ये तीन आ गया। ये वाली जो वैल्यू है वो क्या होगी, इन दोनों के टोटल बारह का आधा छः, एक्स वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, इन दोनों का अंतर, इन दोनों का अंतर है छः, छः का आधा तीन, पर तीन का स्क्वायर कर देंगे तो नौ, काट दें तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, दो बटे तीन हमारा आंसर। इसी तरह से इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जो भी बच्चा कमेंट बॉक्स में आंसर देगा उसका अगली क्लास में स्क्रीनशॉट लगाया जाएगा सही बच्चों का। तो सभी बच्चे गाइस कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दें और रोज रात नौ बजे Rahul Deshwal maths PW के साथ जुड़े रहें। और इन्हीं चीज़ों को और अच्छे तरीके से और बेहतरीन तरीके से अगर आप बिल्कुल गहराई से सीखना चाहते हो तो मैथ्स मास्टर कोर्स आ चुका है, फिजिक्स वाला है पीडब्ल्यू ऐप पर, वहाँ जुड़ सकते हो नाइन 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 में। और साथ ही साथ Rahul Deshwal maths PW जो रोज रात नौ बजे क्लास होती है, इस क्लास को जरूर देखते रहें। ओके बाय, लव you, जय हिंद, जय भारत, बाय।